हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar police constable 2019 ये SURPRISE TEST 9 है और इसमें हम आपको 20 क्वेश्चन कराते हैं और आपको बताना होता है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। देखिए, जो भी क्वेश्चन होता है मिक्स क्वेश्चन होता है, साइंस और जीएस सबका क्वेश्चन होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहला नंबर क्वेश्चन है कि संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? तो जो संविधान सभा है, भारत के संविधान सभा संविधान का निर्माण किया था। तो भी पूछ सकता है कि संविधान का निर्माण किसने किया था, तो संविधान सभा ने निर्माण किया था। और संविधान सभा के जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और अस्थायी जो अध्यक्ष थे वो सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। सच्चिदानंद सिन्हा ये सबसे संविधान सभा में बुजुर्ग थे, इसीलिए इनको दो दिन के लिए अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था 9 दिसंबर 1946 को, और फिर 11 दिसंबर 1946 को अस्थायी तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बना दिया गया था। अब चलिए क्वेश्चन देखते हैं कि संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था, तो ये 22 जुलाई 1947 को अपनाया था। कमेंट बॉक्स में आपको अपना स्कोर जरूर बताना है। इससे पहले 8 SURPRISE TEST मैं ले चुका हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप जरूर देख लीजिएगा, नहीं देखे हैं तो। क्वेश्चन नंबर 2 है कि अष्टाध्यायी जो है, अष्टाध्यायी बुक का नाम है अष्टाध्यायी, जो इसके लेखक कौन है, इसके रचनाकार कौन है, अष्टाध्यायी जो किताब है उसके। तो ये जो लेखक लेखक है ये पाणिनि द्वारा लिखा गया है, पाणिनि द्वारा लिखा गया है। यह एक संस्कृत व्याकरण का बुक है। तो 2 का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, क्वेश्चन नंबर 3 है कि भारतीय संविधान में उल्लेखित आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो हमारे संविधान में जो आपातकालीन प्रावधान है ये किस देश के संविधान से लिया गया है, ये आपको बताना है। तो ये जर्मनी के संविधान से लिया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। जो आपातकालीन प्रावधान है ये आर्टिकल 352, आर्टिकल 356 और आर्टिकल 360 में दिया हुआ है। मीन्स कि हमारे संविधान में जो है 3 प्रकार के आपात की व्यवस्था किया गया है। जो आर्टिकल 352 है इसके तहत राष्ट्रीय आपात होता है, जो कि किसी देश के एक क्षेत्र में या पूरे देश में लग सकता है। जब कोई देश बाहरी आक्रमण करे या किसी के देश के साथ भारत का युद्ध हो जाए या भारत के कोई भी सेना सशस्त्र विद्रोह कर दे, ये 3 तरीका से होता है। और अभी तक मात्र 3 बार आपात लागू हुआ है। सबसे पहला बार जो आपात लागू हुआ था ये जो चाइना के साथ भारत का युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उस समय हुआ था। उसके बाद जब 1971 में पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था और उस समय बांग्लादेश बना था, उस समय द्वितीय आपात लागू किया गया था। और तृतीय आपात जब लागू किया गया 1975 से 77 में, जब राष्ट्रपति जब प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने आंतरिक अशांति के कारण आपात लागू किया था, तो ये उसी समय आंतरिक अशांति वाला जो है ये 44वें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया और 1978 में ये किया गया था। और इसके जगह क्या कर दिया गया, तो सशस्त्र विद्रोह रख दिया गया। तो अब 3 प्रकार से लगते हैं। आर्टिकल 352 के तहत आपको राष्ट्रीय आपात, आर्टिकल 356 के तहत जो लगता है राष्ट्रपति शासन, और आर्टिकल 360 के तहत वित्तीय आपात लगता है। जो वित्तीय आपात अभी तक कभी नहीं लगा है। और जो राष्ट्रपति शासन है आर्टिकल 356 के तहत लगाया जाता है। सबसे पहले ये पेप्सू जो कि पंजाब राज्य है उसमें लगाया गया था। और ये पूछ सकता है कि बिहार में कितने बार लगाया गया है, तो ये 8 बार लगाया गया है। तो इतना जरूर याद रखना चाहिए। थ्री का आंसर सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 4 है कि राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक के कितने समय में लौटा दिए जाना चाहिए। ये बीपीएससी का क्वेश्चन हुआ है, पूछा हुआ क्वेश्चन है और बिहार दरोगा में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए जो आपका धन विधेयक है इसमें जब सबसे ज़्यादा शक्ति लोकसभा को दिया गया है। लोकसभा को इसलिए शक्ति दिया गया है कि लोकसभा में जो हम लोग का प्रतिनिधि जाते हैं जनता द्वारा डायरेक्ट चुनकर, और वहीं उनको ही रहता है कि पैसा कैसे खर्च किया जाए, कौन कौन सी योजना बनाया जाए, ठीक। तो इसमें जो लोकसभा है ये धन विधेयक के जो है ये राज्यसभा में भेजता है और राज्यसभा के पास चौदह दिन का समय रहता है। इसकी चौदह दिन का समय दिया जाता है कि इस पर अपना जवाब दें या ये मान ले, ठीक। अगर ये नहीं भी मानता, मीन्स कोई विधेयक भेजा जाता है और राज्यसभा नहीं भी पास किया करता तो वो चौदह दिन बाद पास ही माना जाता है, ठीक। तो ये भी याद रखिएगा। तो इसका क्या हो जाएगा, फोर का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 है कि सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। जो महात्मा बुद्ध थे वो सारनाथ में, वाराणसी के निकट है सारनाथ स्थित है, उसमें महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया था जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। मीन्स कि महात्मा बुद्ध द्वारा सबसे पहला जो उपदेश दिया गया था ये आपको सारनाथ में ही दिया गया था। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, जो महात्मा बुद्ध है उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ से हुआ था, तो बोध गया जो कि गया में है वहाँ पर हुआ था। तो 5 के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 है कि अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? जो अशोक महान अशोक था, सम्राट अशोक, उसे प्रियदर्शी के नाम से भी जाना जाता है। इसके शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज जो था ये जेम्स प्रिंसेप था, ठीक है, याद रखिएगा। 6 का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और अशोक ने ही कलिंग वार लड़ा था, कलिंग वार लड़ा था तो उस समय ही अशोक ने बौद्ध धर्म अपना लिया था, इनका इसकी थोड़ा दिमाग परिवर्तन हो गया था और शांति की तरफ बढ़ गए थे, धर्म और प्रचार करने लगे थे, ठीक। तो 6 का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 है कि ग्यारहवीं सदी के भारत के दर्पण, जो एक भारत के दर्पण एक बुक का नाम है, भारत के दर्पण किसे कहा जाता है? ग्यारहवीं सदी का भारत के दर्पण किसे कहा जाता है? तो ये किताबे उल हिंद को कहा जाता है, किताबे उल हिंद को कहा जाता है। ये अलबरूनी द्वारा लिखा हुआ किताब है और इसे ही कहा जाता है, ठीक। और रहेला जो है ना इब्नु बतूता द्वारा लिखा गया है। इब्नु बतूता जो है मोरक्को का यात्री था, मोरक्को से आया था भारत में, ठीक। तो ये रहेला इसके द्वारा लिखा गया है। सेवन के आंसर क्या होगा, किताबे उल, ये जो भारत के दर्पण कहलाता है ग्यारहवीं शताब्दी में, तो सेवन के आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 है कि देशबंधु की उपाधि किससे संबंधित है? मीन्स कि जो देशबंधु की उपाधि है ये किसको दिया गया था? तो जो देशबंधु की उपाधि दिया गया था ये चित्तरंजन सी आर दास को दिया गया था, ठीक। तो ये इन्हें देशबंधु के नाम से भी जाना जाता है। तो 8 के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि लाल कुर्ती नामक सेना का गठन किसने किया था? जो लाल कुर्ती नामक सेना का गठन है ये किया गया था, ये रेड आर्मी जिसे बोला, तो इस किसके द्वारा किया गया था, लाल कुर्ती नामक, ठीक। तो ये जो किया गया था ये गैरीबाल्डी द्वारा किया गया था। किसके द्वारा, गैरीबाल्डी द्वारा। तो नौ के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, दस है, किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? तो चीन को शोक जो कहा जाता है ये होंगहो नदी को कहा जाता है। किसको? होंगहो नदी को कहा जाता है। ठीक, अगर बिहार के शोक कहा जाए तो वो कोशी नदी को कहा जाता है। और पश्चिम बंगाल के शोक किसे कहा जाता था? अब नहीं, अब तो उसमें ज़्यादा बाढ़ नहीं आता क्योंकि उस पर बहुत से बांध भी बन गए हैं, वो दामोदर नदी को कहा जाता था। तो दस का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। सबसे विश्व में सबसे लंबी जो नदी है ये आपको नील नदी है, लेकिन अगर चौड़ाई के हिसाब से पूछे तो अमेजन हो जाएगी। ठीक, तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह निम्नलिखित में कौन है? यह 2017 में दरोगा के एग्जाम में, मेंस के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है। तो सौर मंडल का सबसे जो बड़ा उपग्रह है ये गैनीमीड है। जो उपग्रह पूछ रहा है, ग्रह नहीं पूछ रहा है। अगर ग्रह पूछे तो ये बृहस्पति हो जाएगा और बृहस्पति का ही उपग्रह गैनीमीड है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और ये सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। हमारे सौर मंडल का मुखिया सूरज को बोला जाता है और सूरज एक तारा है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक तारा कौन है? सूरज है। और सूरज का जो ऊर्जा का स्रोत है ये नाभिकीय संलयन है। सूरज को हमारे जो सौरमंडल में आठ ग्रह चक्कर लगाते हैं, हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। प्लूटो को 2006 में बौना ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। इससे पहले 2006 से पहले नौ ग्रह थे, लेकिन 2006 में प्लूटो को बौना ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया। तो यही क्वेश्चन है कि सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? तो गैनीमीड होगा। एक टाइटन उपग्रह है, यहाँ देखिए टाइटन, जो टाइटन उपग्रह है ये शनि का उपग्रह है, शनि का बड़ा उपग्रह है टाइटन। क्वेश्चन नंबर बारह है कि जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार के चट्टानों में पाए जाते हैं? जो जीवाश्म भी आप इसे बोल सकते हैं, वनस्पति, सूक्ष्म जीव, जानवरों के जो अवशेष मिलते हैं वो मिलते हैं अवसादी चट्टानों में। देखिए चट्टान तीन प्रकार के होते हैं मुख्यतः अगर देखा जाए तो अग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और कायांतरित चट्टान। और इसी में अलग अलग चट्टान का प्रकार दे देता है, पूछ देता है कौन सा अग्नेय चट्टान है, कौन अवसादी है और कौन कायांतरित चट्टान है। मैं आपको बता दूं जैसे कि ज्वालामुखी क्रिया होता है उसके द्वारा जो चट्टान बनता है लावा को ठंडा होने से वो अग्नेय चट्टान होता है। अग्नेय चट्टान क्या होता है, टूटता फूटता है और एक जगह जाकर इसकी एक जगह इकट्ठा हो जाता है तो उसे अवसादी कहा जाता है। और वहीं जब अवसादी चट्टान तप से, गर्मी से और अंदर काफ़ी जाकर इसका अपना रूप बदल लेता है तो उसे कायांतरित चट्टान कहा जाता है। और यही चट्टान का साइकिल चलते रहता है, कायांतरित से फिर अग्नेय, अग्नेय से अवसादी, अवसादी से ऐसे ही साइकिल चलते रहता है, इसे जो कि चट्टान का साइकिल कहते हैं, एक दूसरे से रूपांतरित होते रहता है। लेकिन जो भी जीवाश्म वाला जो भी ये पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं आपको अवसादी चट्टान में। तो बारह के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? जो नासिक है ये किस नदी के किनारे स्थित है ये आपको बताना है। तो जो नासिक है ये गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा कहा जाता है। ये इस बार दरोगा के एग्जाम आप देखे होंगे, फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था कि आपको प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन है, तो ये गोदावरी नदी हुईगा। ऐसे ओवरऑल बात किया जाए तो भारत की सबसे लंबी नदी कौन है, तो हो जाएगी आपकी गंगा, ये याद रखिए गंगा हो जाएगी। लेकिन अगर प्रायद्वीपीय भारत की बात करता है तो प्रायद्वीपीय भारत में सबसे ज़्यादा लंबी नदी गोदावरी होती है और गोदावरी को दक्षिणी गंगा कहा जाता है। तो कावेरी को क्या बोला जाता है? तो कावेरी को दक्षिण का गंगा बोला जाता है। दक्षिण का अगर का लगा दे तो वो हो जाएगा कावेरी, याद रखिएगा, क्योंकि का, कावेरी जैसे कि गंगा नदी में बारहों मास पानी रहता है, वैसे कावेरी नदी में भी बारहों मास पानी रहता है। और कावेरी नदी के पानी के लेकर मतभेद भी है कौन कौन राज्यों में? तो कर्नाटक में, तमिलनाडु में, पांडुचेरी में। पांडुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है और साथ में आपको तमिलनाडु, कर्नाटक, पांडुचेरी और केरल, चार ऐसे राज्य हैं जिसमें पानी के बंटवारा को लेकर मतभेद भी चलते रहता है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि पेस में जो पेस मेकर है इसका किससे संबंध है? जो पेस मेकर है इसका किससे संबंध है? तो इसका संबंध हृदय से है। पेस मेकर का संबंध किससे? हृदय से है। तो चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि एक वयस्क मनुष्य के रक्त की औसत मात्रा कितनी होती है? जो एक वयस्क मनुष्य है और स्वस्थ मनुष्य है और उसमें औसत अगर देखा जाए रक्त की मात्रा तो ये पाँच से लेकर छः लीटर होता है। अगर आपको ऑप्शन में ऐसे दे दे कि पाँच लीटर, छः लीटर, सेवन लीटर, मिस के सात लीटर और चार लीटर, तो आपको पाँच ही लीटर लगाना है। लेकिन अगर औसत दे दे तो औसत आपको पाँच से छः लीटर लगाना है। एक स्वस्थ मनुष्य में औसत जो होता है वयस्क में ये पाँच से छः लीटर होता है। और अगर मूत्र की बात किया जाए तो ये डेढ़ से दो लीटर होता है, ये भी याद रखिएगा। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है। ये इस बार की आपकी दरोगा का क्वेश्चन है, फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। ये दिया था, इसमें से बताया था कि कौन विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, तो ये आपको बताना है। तो ये विद्युत मोटर, विद्युत मोटर क्या करता है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। याद रखिएगा सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं। जब दूरदृष्टि कि दूर के वस्तु तो अच्छे से दिखाई दे लेकिन नज़दीक की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है, इसे दूरदृष्टि दोष बोला जाता है। और अगर निकट दृष्टि दोष की बात किया जाए तो निकट की वस्तुएं अच्छे से दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है, ये निकट दृष्टि दोष कहलाता है। तो दूर दृष्टि में आपको किसका उपयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का किया जाता है। अगर निकट की बात किया जाए तो अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है इसे निवारण के लिए। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? बी। सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा? बी सी हो जाएगा। उत्तल देखिए, उत्तल दर्पण नहीं, लेंस का उपयोग किया जाता है, उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। सत्रह का आंसर सी हो जाएगा, दर्पण नहीं होता है। दर्पण का मुख्य रूप से उपयोग कहाँ होता है? जैसे कि पश्च मिरर हुआ, जैसे कि आपको ये गाड़ी हो गया, इसे पीछे के जो सीन देखना होता है वो जो मिरर लगाया जाता है उसमें दर्पण का उपयोग किया जाता है। मिरर मिस होता ही है दर्पण। लेकिन अगर चश्मा उश्मा देखा जाए कोई रोग का निवारण आँख वाला तो उसमें लेंस का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि निम्न में से किस आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है? किस पर आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है ये आपको बताना है। जो आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है किसका है? तो जो आधुनिक आवर्त सारणी है ये परमाणु संख्या पर आधारित है। क्या है? परमाणु संख्या पर आधारित है कि परमाणु संख्या के अकॉर्डिंग ही चलता है इसका रासायनिक गुण। तो अठारह के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा।
नहीं बी हो जाएगा परमाणु संख्या, बी में दिया हुआ है परमाणु संख्या, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए जो परमाणु होता है उसके नाभिक में जो होते हैं ना, उसका नाभिक भी होता है, नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। इलेक्ट्रॉन पर आपको ऋण आवेशित चार्ज होता है और जो प्रोटॉन होता है उस पर धन आवेशित चार्ज होता है और जो न्यूट्रॉन होता है उस पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि क्लोरोफिल में, क्लोरोफिल अणु में निम्न में से क्या मौजूद होता है। जो क्लोरोफिल होता है जिसके कारण आपको पत्तियां हरी दिखाई देती है, इसमें कौन सी ऐसे अणु मौजूद होते हैं, इसकी किसका, तो ये आपको बताना है, ठीक। तो इसमें जो होते हैं ये मैग्नीशियम के अणु मौजूद होते हैं। तो उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। जो आपको अगर बात किया जाए आयरन का, तो ये पाया जाता है किसी हीमोग्लोबिन में पाया जाता है, जो ब्लड के हीमोग्लोबिन होते हैं उसमें आयरन पाया जाता है। लेकिन अगर मैग्नीशियम की बात किया जाए तो ये क्लोरोफिल में पाया जाता है। तो उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी। ये क्वेश्चन मैंने आपको कल बोला था कि याद जरूर कर लीजिएगा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोजकर्ता के नाम, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो जो इलेक्ट्रॉन की खोज किया गया था ये जे जे थॉम्सन द्वारा किया गया था। जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज किया था और इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेशित चार्ज होता है। तो ये आपका बीस क्वेश्चन था। कितने क्वेश्चन आपने सही किया ये आपको बताना है। क्वेश्चन अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और जो अभी तक आठ हो चुके हैं SURPRISE TEST, उसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा। साथ में बहुत से लड़के बोल रहे थे कि सर साइंस का एक अलग से वीडियो लाया कीजिए, क्योंकि आपको पता है कि तीस से पैंतीस डायरेक्ट साइंस से क्वेश्चन आते हैं, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपको बायोलॉजी रहते हैं। तो ये मैं अलग से स्टार्ट करने वाला हूँ। कुछ तो साइंस का क्वेश्चन मैं कराया था दरोगा के इस समय ही, उसे ही मैं कंटिन्यू रखूँगा। दरोगा और पुलिस को एक साथ कराया था और आपको साइंस भी कराने शुरू कर दूंगा, ठीक। और साथ में आपको जो फुल मॉडल पेपर है वो भी साथ में स्टार्ट होगा, साथ में मास्टर वीडियो भी आएगा, क्योंकि अब एग्जाम बहुत ही नज़दीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद।